हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टु माई यूटीब चैनल, दोस्तो आज की वीडियो में मैं आप सभी स्टुडेंट्स के लिए लेके आए हूँ एक बहुत इंपोर्टेंट नोटिफिकेशन, जो की आपके जुन 2021 टाम एग्जामनेशन से रिलेटेड है, आपके एग्जाम्स को इ सिट्वेशन काफी खराब है, इसलिए मेरी भी कुछ पर्सनल प्रोब्लम्स थी और जिसकी वज़े से मैं फिर वीडियो अपलोड नहीं कर पाया, लेकिन दोस्तो अभी आपको वीडियो टाइम टाइम पे रेग्लरली मिलती रहेंगी, तो दोस्तो वीडियो को लाइक कर द देना, आपके उसी नोटिफिकेशन के उपर, जो कि आपके जून 2021 टाम एग्जामनेशन से लेटेड इगनू की तरफ से अभी लेटेस्ट अपलोड किया गया है, दोस्तो ये नोटिफिकेशन 6 माई को इगनू की तरफ से साइन किया गया है, 6 माई मतलब आज ही के दिन इस कर दिया जाएगा, आप यहाँ पर इस नोटिफिकेशन में चेक कर सकते हैं, डोक्टर वीबी नेगी, जो कि रजिस्टर है, स्टुडेंट इवेलिएशन डिवीजन के जो कि आपके एक्जाम्स को कंड्रोल करते हैं, उनके साइन किये वे इस नोटिफिकेशन में बताया ग दिया गया, मतलब जब एक इगनु की तरफ से नोटिफिकेशन आएगा, उसके बाद में ही आपका एक्जाम्स फॉर्म रिलीज किया जाएगा, और आपको कम से कम 21 डेज, 21 दिन का टाइम दिया जाएगा, जिसमें आप अपने एक्जाम्स फॉर्म फिल अप कर पाएंगे, आप सबी स्टुडेंट्स को ये हिदायते दी गई हैं कि आप अपनी तयारी रखें और सोट टाइम पे, मतलब जल्दी ही जब भी आपको अपने एक्जाम्स के लिए बोला जाए, उस टाइम पे आप अपने एक्जाम्स देने के लिए तयार रहें, आपको कम से कम 21 दिन का वक्त मिलेगा आपके एक्जाम्स की प्रप्रेशन करने के लिए, जबकि अभी भी आप अपने एक्जाम्स के लिए प्रप्रेशन करते रहें, जब भी आपके एक्जाम्स फोर्म इगनू की तरफ से रिलीज किये जाएंगे, उस ताइम पे आपको इसी चैनल पे नए पूज़ेट रिपोर्ट्स और आपके असाइमेंट समिशन के लिए 31 माई की लास्ट डेट दी गई है अगर आपके लिजनल सेंटर के तरफ से ओनलाइन गैडलाइन दी गई है तो आप उनलाइन जमा करवा दीजे अगर ओफलाइन के लिए बोला गया है तो आप उन्हें को फिलाल पॉस्पन कर दिया गया है लेकिन इसमें कोई भी ऐसी डेट नहीं बताएगी कि किस दिन से आपके एक्जाम स्टार्ट किये जाएंगे और किस दिन आपके एक्जाम फर्म रिलीज किये जाएंगे इसके लिए इगनू की तरफ से एक नया नोटिफिकेशन जारी क किया जाएगा वीडियो को लाइक कर दिजे लाइक करने के साथ आप इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स के साथ में फेस्बुक पे और वाट्सक ब्रूप में सेर कर दिजे आप अगर मेरे चैनल पर पहले बार आ रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लिजे सब्सक्राइ thank you friends